दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बासठ तिरासी डुअल चैनल का जो Amplifier होता है, दो बोर्ड को एक साथ चलाकर दिखाऊंगा। इससे पहले मैंने काफ़ी ऐसे Audio Board है जिसको मैंने एक साथ चलाकर दिखाया है, जैसा कि आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो मुझे बहुत सारे कमेंट ऐसे आ रहे थे कि बासठ तिरासी का जो सिंगल बोर्ड है उसमें दो चैनल होता है, लेकिन डुअल बोर्ड को हम एक साथ कैसे चला सकते हैं। जैसे कि ये जो एक बोर्ड देख रहे हैं दोस्तों, ये स्टूडियो है। हालांकि इस चैनल से दोस्तों आप स्टूडियो भी ले सकते हो और मोनो भी ले सकते हो ब्रिज मोड करके। तो इसमें दोनों फंक्शन है। ये काफ़ी पुराना आईसी है और ये बहुत पॉपुलर भी आईसी है, आपको हर जगह इसका बोर्ड अवेलेबल है और ये बहुत चीप प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो हालांकि मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो डुअल चैनल का है तो एक चैनल से आपको ज़्यादा आउटपुट नहीं मिलेगा दोस्तों, लगभग ये छः से सात वाट आउटपुट single channel भी दे देता है चार ओम के लोड पे, ठीक है। और यहाँ पे ये जो दोनों आप बोर्ड देख रहे हो दोस्तों, ये दोनों स्टूडियो में है। तो आप वीडियो में बने रहिए। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि इससे रिलेटेड वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। यहाँ पे एक ऑडियो रिसीवर लगाकर इस दोनों को किस प्रकार से चला सकते हो, तो चलिए हम यहाँ पे इसका कनेक्शन के बारे में समझते हैं। तो दोस्तों वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये डुअल चैनल का ये Amplifier है। तो यहाँ पे डुअल चैनल का है तो ऑडियो इनपुट भी दो होगा। जैसे कि इसका ऑडियो इनपुट यहाँ पे होता है वी सी वन और वी सी टू। तो यहाँ पे ऑडियो इनपुट का यहाँ पे इंडिकेट दिया गया है। तो सभी Audio Board में थोड़ा डिफरेंस मिल जाएगा, लेकिन आपको जो है देखने से खुद पता चल जाएगा कि ऑडियो इनपुट कहाँ पे हमको लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये दोनों चैनल का जो ऑडियो इनपुट है इसको एक साथ हम शॉर्ट कर देंगे। मतलब यहाँ पे जो ये चैनल है और ये चैनल, लेफ्ट और राइट को एक साथ जोड़कर हम शॉर्ट कर देंगे, जिससे क्या होगा कि एक चैनल हो जाएगा हमारा, लेकिन आउटपुट हमारा दो ही रहेगा, ठीक। उसी प्रकार से हम इसको भी इनपुट का दोनों पिन को एक साथ शॉर्ट कर देंगे। लेकिन जो इसमें इनपुट देंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हमारा लेफ्ट और राइट ही आउटपुट करता है दो चैनल, तो एक चैनल हम इसमें देंगे और एक चैनल इसमें देंगे। तो यहाँ पे जो दो आउटपुट निकलेगा, ये लेफ्ट निकलेगा दोनों स्पीकर से, और यहाँ से जो दो आउटपुट निकलेगा ये राइट निकलेगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम दोनों पहले क्या करेंगे कि दोनों इनपुट को एक साथ शॉर्ट कर लेते हैं दोनों Audio Board में।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दोनों बोर्ड का जो ऑडियो इनपुट था लेफ़्ट और राइट उसको एक साथ शॉर्ट करके एक चैनल कर दिया और इस दोनों को भी एक साथ शॉर्ट करके मैंने एक चैनल कर दिया, ठीक है। आपको ऐसा कर देना है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों कि इसमें जो हम ऑडियो इनपुट देंगे तो हमारा जो ये पोटेंशियोमीटर है उसमें कनेक्शन आप देख लीजिए। ये तो हमारा हो गया ऑडियो इनपुट का, जो कि लेफ़्ट राइट इनपुट इसमें सिंपली करेगा। तो यहाँ पे पोटेंशियोमीटर में कुछ इस प्रकार से इसका कनेक्शन होता है। जो हमारा ऑडियो रिसीवर से हमारा जो इनपुट आता है उसमें इस पोटेंशियोमीटर के ये दोनों साइड वाले में हमारा मेन ऑडियो इनपुट होता है लेफ़्ट और राइट, ठीक है। और जो ग्राउंड होता है ये हमारा जो दाहिना वाला पिन है जो कि आगे और पीछे दोनों को शॉर्ट करके मैंने ग्राउंड कर दिया है। और बीच वाला जो दोस्तों हमारा ऑडियो आउटपुट होता है ये रेड और ब्लू आउटपुट है और ये हमारा जो है दोनों येलो और ग्रीन ये हमारा ग्राउंड है, ठीक। तो यहाँ पे ये दोनों जो हमारा है यहाँ पे आउटपुट हो जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ग्राउंड में कौन सा कलर है, येलो और ग्रीन, ठीक है। तो यहाँ पे एक चैनल का ये हो गया और एक चैनल का ये हो गया, आपको दो वायर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा ग्रीन वाला है वो तो ग्राउंड है, तो उसको हम ग्राउंड में कनेक्शन कर देंगे यहाँ पे, जो कि यहाँ पे ग्राउंड पता कर सकते हैं। जो मेन हमारा कैपेसिटर होता है उसका जो ये माइनस वाला पॉइंट है वो हमारा ग्राउंड है। तो इसका प्रिंट हमारा सब जगह फैला हुआ है, तो उसी से हमें पता चलता है कि वो ग्राउंड है। तो एक पिन को हम ग्राउंड में डाल देंगे इस वायर को, और ये जो हमारा मेन चैनल है एक चैनल, तो मैंने यहाँ पे जो शॉर्ट किया था उसको हम यहाँ पे दे देंगे, इसमें देंगे या इसमें देंगे, बात बराबर ही पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने इसको सोल्ड कर दिया, तो एक चैनल का हमारा ऑडियो इनपुट इस, इस, इसमें हो गया। तो अब हम ठीक उसी प्रकार से ये जो येलो वाला है दोस्तों वो हमारा ग्राउंड है, तो उसका भी हम कनेक्शन हम उसी प्रकार से करेंगे जिस प्रकार से मैंने पहले वाले बोर्ड में किया था। तो यहाँ पे ये हमारा हो गया, दोनों में ऑडियो इनपुट हो गया है। अब हम पावर सप्लाई के लिए क्या करेंगे कि यहाँ पे जब हम पावर सप्लाई देते हैं मेन कैपेसिटर के पास, अगर आप एडेप्टर से देते हो तो मेन कैपेसिटर के पास देना होता है, अगर ट्रांसफार्मर से देना चाहते हो तो आप यहाँ पे ट्रांसफार्मर के लिए ये जो ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है तो यहाँ पे देना है और यहाँ पे देना है। ठीक उसी प्रकार से इसमें भी उसी प्रकार से कनेक्शन यहाँ पे और यहाँ पे ये दो प्रिंट बने हुए हैं। और आप एडेप्टर से देना चाहते हैं तो यहाँ पे और यहाँ पे। तो इसमें जो हम डायरेक्ट कैपेसिटर के और इस कैपेसिटर के दोनों में माइनस माइनस और प्लस प्लस के साथ कनेक्शन कर देते हैं, ताकि हमारा क्या होगा कि जब हम इसमें वोल्टेज देंगे तो दोनों में प्रॉपर एक साथ पहुंच जाए। तो चलिए यहाँ पे हम दोनों में कनेक्शन कर लेते हैं।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे दोनों कैपेसिटर के पैरेलल में मैंने वायर लगा दिया है, इसका माइनस प्लस और इसका माइनस प्लस एक साथ जोड़ दिया है। और मैं यहाँ पे इसमें एडेप्टर से इसमें सप्लाई देने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे एक कनेक्टर लगा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस प्रकार से कनेक्टर लगा दिया है। तो चाहे तो आप इसमें भी लगा सकते हो, इसमें भी लगा सकते हो। जब हम इसमें सप्लाई देंगे तो यहाँ से होकर इसमें भी सप्लाई चला जाएगा। ये कनेक्टर अगर इसमें लगाएंगे तो यहाँ से सप्लाई हमारा यहाँ चला जाएगा, बात बराबर ही पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे बात आती है अगर हम ट्रांसफार्मर से देते हैं तो इसका कनेक्शन किस प्रकार से रहेगा। दोस्तों कनेक्शन आपका पूरा सेम रहेगा, जो ये वायर मैंने लगाया है वायर वैसा ही रहेगा। लेकिन यहाँ पे जब ट्रांसफार्मर से आप दोगे यहाँ पे सप्लाई, तो यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर जो है डीसी बनाकर यहाँ से यहाँ दे देगा, ठीक है। चाहे आप इसमें ट्रांसफार्मर से देंगे फिर भी इसमें चला जाएगा, वो कोई इसका बड़ा कनेक्शन नहीं है। मैंने यहाँ पे एडेप्टर से देने वाला हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्ट इसको यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। तो ये तो आप समझ गए होंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे अब स्पीकर का सॉकेट कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ये स्पीकर का सॉकेट मैं एक बोर्ड के लिए और एक स्पीकर सॉकेट दूसरे बोर्ड के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। तो सिंपली हम क्या करेंगे दोस्तों कि ये जो सॉकेट का जो हमारा दोनों माइनस वाला पॉइंट है, तो यहाँ पे दोनों ब्लैक वाले को एक साथ हम ग्राउंड के साथ कनेक्शन कर देंगे यहाँ पे इस प्रकार से। तो बासठ तिरासी का जो हमारा यहाँ पे ग्राउंड होगा तो उसको साथ हम ग्राउंड में कनेक्शन इसका कर देंगे और बाकी जो हमारा रेड है उसको हम आउटपुट वाले पिन में डाल देंगे। और दोस्तों आप अच्छे तरीक़ा से इसका Wiring समझना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये वाले बोर्ड का ये सॉकेट है और दूसरे वाले बोर्ड का सॉकेट ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ से दो चैनल आउटपुट करेगा क्योंकि ये लेफ़्ट होगा और यहाँ से ये राइट होगा, दोनों चैनल, ठीक है। तो यहाँ पे फोर चैनल आउटपुट होगा। अब मैं इसमें एक अठहत्तर जीरो पाँच वोल्टेज रेगुलेटर लगाऊंगा। तो देख सकते हैं मैंने किस प्रकार से इसका कनेक्शन किया है। तो मैंने ग्राउंड का कनेक्शन दोस्तों इसके टॉप वाले भी इसलिए कर दिया क्योंकि बीच वाला जो होता है इस टॉप से ग्राउंड होता है। तो मैं डायरेक्ट इस दोनों पिन में बारह वोल्ट दूंगा तो यहाँ से आउटपुट ये पाँच वोल्ट करेगा। मैं यहाँ पे इसको सप्लाई देने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो सिंपली हम क्या करेंगे कि इस कैपेसिटर के पॉइंट पे दोनों का हम कनेक्शन कर देते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ कर सकते हो, चाहे इस कैपेसिटर पर कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस वाले कैपेसिटर पे कर देता हूँ। तो जो बीच वाला होता है वो हमारा ग्राउंड होता है और जो साइड वाला तो दोस्तों उसमें हमारा पॉजिटिव इनपुट होता है। तो मैंने इस प्रकार से लगा दिया है जिससे हमारा ये पाँच वोल्ट सप्लाई से मिल सके। तो चलिए यहाँ पे हमारा लगभग सारा कनेक्शन हो चुका है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑडियो इनपुट का है, तो ऑडियो इनपुट का मैं इसमें लगा दे रहा हूँ, ये हो चुका है। तो चलिए यहाँ पे हम दोनों चैनल पे एक एक स्पीकर को कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस बोर्ड पे एक स्पीकर और इस बोर्ड पे इस एक स्पीकर, दोनों पे एक एक स्पीकर जो रखा है। और इस पे आप पाँच इंच का दो स्पीकर भी लगा सकते हो, क्योंकि यहाँ से डुअल चैनल आउटपुट करता है। फ़िलहाल मैं चेकिंग के लिए मैं यहाँ पे दोनों पे एक एक ही स्पीकर यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको थोड़ा चेक करते हैं। तो दोस्तों मैं अब यहाँ पे सप्लाई का वायर मैं यहाँ पे इसमें लगा दे रहा हूँ ऑडियो पैनल में। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया है। और मेन जो हमारा पावर सप्लाई इसमें देंगे, मैं यहाँ से एक एडेप्टर यूज कर रहा हूँ, जो कि यहाँ पे बारह वोल्ट दो एम्पियर है। तो आप दो से ढाई एम्पियर यूज करें, क्योंकि इसमें दो बोर्ड यूज हुआ है तो इसका एम्पियर कुछ ज़्यादा लगेगा। एक बोर्ड के लिए एक एम्पियर ठीक है, दो बोर्ड मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, तो आप दो से ढाई एम्पियर का एडेप्टर ज़रूर यूज करें, इससे अच्छा आपको आवाज़ मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने सप्लाई इसमें दे दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे कार्ड में सप्लाई आ चुका है और ये एफएम मोड पे है। मैं यहाँ पे आपको साउंड बढ़ा के यहाँ पे दिखाता हूँ, दोनों में हमारा ये काम कर रहा है दोस्तों। तो चलिए हम यहाँ पे हम सॉन्ग को प्ले करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। और यहाँ पे जो थोड़ा हमिंग का इसमें प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, मैं आपको हमिंग का भी प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं खुला कंडीशन में थोड़ा हमारा इसमें हमिंग आ रहा है, देख सकते हैं। तो आपको सिंपली करना क्या है कि एक ज़मीन से वायर ग्राउंड लेना है और आपको बॉडी के साथ कनेक्ट कर देना है। मैं आपको दिखा रहा हूँ ये हमिंग बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, देख सकते हैं। जब मैं यहाँ पे हीटसिंक से इसको लगा रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे एक ग्राउंड है तो ये ग्राउंड के साथ मैंने कनेक्ट कर दिया, तो यहाँ पे जो Amplifier में हमिंग है बिल्कुल ख़त्म हो जा रहा है। ये आप सभी Amplifier के साथ ये ट्रिक यूज कर सकते हो, क्योंकि आप ज़मीन से इसको ग्राउंड दे दोगे तो काफ़ी स्मूथ जो आपका साउंड होगा देगा और इसमें जो हमिंग होगा बिल्कुल नहीं देगा, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल ये रिमूव हो जा रहा है। अब बॉडी के साथ इसका सिर्फ एक वायर को ज़मीन से लेकर कनेक्ट कर दीजिए, क्योंकि ज़मीन से एक वायर उठाकर इसमें डालने में कोई आपको खर्चा नहीं होगा, सिर्फ एक वायर लगेगा और डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि आपका आवाज़ का जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि मैंने किस प्रकार से यहाँ पे दो बासठ तिरासी बोर्ड को एक साथ मैंने चलाकर दिखाया है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।